सो वेलकम बैक, स्वागत है आप सभी का एक इम्पोर्टेंट वीडियो में। आज की वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है जो अपना कॉमन सर्विस सेंटर ओपन करना चाहते हैं, सीएससी आईडी लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक चीज़ मालूम होगी कि सीएससी आईडी के लिए आप रजिस्ट्रेशन तभी कर सकते हो जब आपके पास टीसी का सर्टिफिकेट हो, और टीसी का सर्टिफिकेट आपको तभी मिलता है जब आप टीसी का एग्ज़ाम पास कर लेते हो। तो बेसिकली इस वीडियो में मैं आपको टीसी के एग्ज़ाम में आने वाले मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर आपसे, आपको रिवाइज कराने वाला हूँ, एक तरह से आपको दिखाने वाला हूँ। और अगर आप इन सभी क्वेश्चंस को अच्छी तरीके से समझ लेते हैं तो आप एक बार में ही अपना टीसी का एग्ज़ाम निकाल सकते हैं। ठीक है, मैं रिपीट कर रहा हूँ कि आप एक बार में निकाल सकते हो टीसी का फाइनल एग्ज़ाम, और आपको एक बार में सर्टिफिकेट मिल जाएगा और एक बार में ही आपकी सीएससी आईडी आपके पास आ जाएगी और एक बार में आप अपना सेंटर खोल के आप कमाई कर सकते हो। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये सारे क्वेश्चंस की पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, नहीं तो आप अमेज़ोन से भी इसको जाके चेकआउट कर सकते हो, पढ़ सकते हो। ठीक है दोस्तों, वीडियो करते हैं स्टार्ट, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना ताकि मुझे लगे कि भाई ये वीडियो आपके काम आ रही है। ठीक है दोस्तों, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है वो है, देखिए सारे क्वेश्चन इंग्लिश लैंग्वेज में रहेंगे। अगर आपको हिंदी में चाहिए तो उसके लिए भी आप कमेंट कर देना, मैं हिंदी क्वेश्चंस की एक अलग से वीडियो बना दूंगा। ठीक है, वैसे आपको पीडीएफ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी सही बताऊं तो, क्योंकि मैंने सारे क्वेश्चन इस वीडियो में कवर कर दिए हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चन यहाँ पर कराऊंगा, तो तसल्ली से वीडियो को देख लीजिए, पीडीएफ की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, फिर भी पीडीएफ चाहिए तो लिंक है। देखिए पहला जो क्वेश्चन है वो है हमारा कि इनमें से कौन सा एग्जाम्पल है एंटरप्रेन्योरशिप का। एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब होता है बिजनेस। ठीक है, तो जो राइट आंसर है वो है रेड मार्क में, starting up a business based on a new app software with high risk. नई ऐप के थ्रू कोई काम स्टार्ट कर रहे हो, नया सॉफ्टवेयर के थ्रू स्टार्ट कर रहे हो, कोई हाई रिस्क लेके कोई काम स्टार्ट कर रहे हो, तो वो एंटरप्रेन्योरशिप कहलाता है। ठीक है, इस तरीके से आप इसको समझ लीजिए और राइट आंसर पे आप यहाँ पर क्लिक कर देना। ठीक है, वैसे अगर आपको तैयारी करनी है जहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिलेंगे और आप एक पे क्लिक करोगे और राइट आंसर आपका ग्रीन होगा, रॉन्ग आंसर आपका रेड होगा। इस तरीके से अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो प्रैक्टिस करने का जो लिंक है वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, जहाँ से आप इन क्वेश्चन को प्रैक्टिस भी कर सकते हो। ठीक है भाई, एक तरीके से पढ़ लो और एक बार इसके प्रैक्टिस कर लो, उसी में आपकी तैयारी हो जाएगी। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पर कि इनमें से कौन सा एग्जाम्पल है एंटरप्रेन्योरशिप का, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल है starting up a new type of restaurant in a city, शहर में कोई नया रेस्टोरेंट स्टार्ट करना एंटरप्रेन्योरशिप का एक एग्जाम्पल है। थर्ड क्वेश्चन है यहाँ पर कि जो एंटरप्रेन्योर होता है, जो बिजनेसमैन होता है, वो इन सभी एक्टिविटीज़ में शामिल होता है, मैनेज भी करता है वो, ऑर्गेनाइज भी करता है वो, इनोवेशन भी करता है, सब कुछ करता है वो। तो बिल्कुल सच बात है, सब कुछ वो करता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन, जो एंटरप्रेन्योर होता है, जो बिजनेसमैन होता है, वो इन सब एक्टिविटीज़ में शामिल होता है, मैनेज करता है, ऑर्गेनाइज करता है। देखिए सेम क्वेश्चन है पर अलग तरीके से पूछा गया है, ठीक है। तो मैंने वो सारे क्वेश्चन यहाँ पर कवर किए हैं जो एग्जाम में आए हुए हैं रियलिटी में, ठीक है, ताकि आपको रियलिटी वाली हेल्प हो सके कि भाई इस टाइप के क्वेश्चन ही आते हैं। क्वेश्चन वही रहेगा, सिर्फ घुमा फिरा के आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। तो आपको समझ के उसका आंसर क्लिक करना है। तो एंटरप्रेन्योर वो होता है जो इन सभी कामों को खुद करता है, तो बिल्कुल सच बात है, ट्रू है इसका राइट आंसर, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक एंटरप्रेन्योर वो होता है जो कम रिस्क लेता है और एक्सपेरिमेंट करने से डरता है। तो ये बात बिल्कुल गलत है, इसका राइट आंसर होगा फॉल्स, ठीक है। ये गलती से गलत क्लिक हो गया है, राइट आंसर इसका फॉल्स है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बहुत जल्दी अमीर बन सकता है। तो बिल्कुल सच बात है, एक सक्सेसफुल जो बिजनेसमैन होता है वो बहुत जल्दी अमीर बन सकता है, बिल्कुल ये राइट आंसर है, इसका आंसर है ट्रू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हर व्यक्ति जो एक काम स्टार्ट करता है, नया बिजनेस स्टार्ट करता है एक नए आइडिया पे, वो हमेशा सक्सेसफुल होता है। तो बिल्कुल गलत बात है, ऐसा पॉसिबल, पॉसिबल नहीं, मतलब ऐसा कह नहीं सकते हम, चांस नहीं है कि भाई होगा ही होगा या नहीं होगा, तो कुछ कह नहीं सकते, हो भी सकता नहीं भी हो सकता, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा फॉल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि जो बानवे परसेंट स्टार्टअप होते हैं वो पहले तीन साल में सक्सेसफुल हो जाते हैं। तो बिल्कुल गलत बात है, आप भी जानते हो किसी भी काम को स्टार्ट होने के बाद कोई सक्सेसफुल होने तक कह नहीं सकता कि भाई ये काम चलेगा या नहीं चलेगा, ठीक है। अगर वो चल जाता है तभी लोग मानते हैं, नहीं तो नहीं मानते, चाहे तीन साल हो चाहे दस साल हो, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, एंटरप्रेन्योर जो होता है उसको मेंबरशिप चाहिए होती है फिजिकल कम्युनिटीज़ के लिए जहाँ पर वो अपने आइडिया को शेयर कर सके। तो बिल्कुल सच बात है, इसका राइट आंसर है ट्रू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, जो एंटरप्रेन्योर होता है डैश, इधर डैश है कि इस टाइप के जो एंटरप्रेन्योर होते हैं जो वर्ल्ड की जो बिगेस्ट प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा हमारे ट्रांसफॉर्मेशनल, ट्रांसफॉर्मेशनल जो एंटरप्रेन्योरशिप होते हैं, एंटरप्रेन्योर होते हैं, वो वर्ल्ड की बिगेस्ट प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, ठीक है।
इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कि नेगोशिएशन के दो हिस्से होते हैं, ठीक है, दो भागों में बांटी जाती है नेगोशिएशन, किस किस में, डिस्ट्रीब्यूटिव में और एग्जीबिटिव में, ठीक है। तो बिल्कुल सच बात है, ट्रू है इसका राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो एंटरप्रेन्योर होता है उसके पास क्या होना चाहिए सक्सेसफुल होने के लिए, तो उसके पास पेशेंस होना चाहिए, ठीक है, उसके पास पेशेंस यहाँ पर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, डज एंटरप्रेन्योरशिप इन्वॉल्व, इनमें से एंटरप्रेन्योरशिप में क्या इन्वॉल्व रहता है, तो सब कुछ इन्वॉल्व रहता है, मैनेज भी होगा, ऑर्गेनाइज भी होगा, एलिवेटिंग भी होगा, सब कुछ होगा यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि जो एंटरप्रेन्योरशिप होता है उसमें सब कुछ इन्वॉल्व रहता है और एक जो एंटरप्रेन्योर होता है, जो बिजनेसमैन होता है, वो इन सब कामों को करता है, तो बिल्कुल सच बात है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन लंबा कर दिया है, सेम क्वेश्चन था और तीन बार आ गया, तो सेम ही क्वेश्चन को वो बार बार अलग तरीके से पूछते हैं, सिर्फ आपको समझना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि building a business takes time then it takes to generate the idea for the business. किसी बिजनेस को स्टार्ट करने में या सोचने में कम टाइम लगता है, उसको एक्चुअल खड़ा करने में ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक है, समझ रहे हो भाई। बिजनेस आपने सोच लिया उसमें कम टाइम लगेगा और एक्चुअल में उसको रियलिटी में लाना, रियलिटी में बिजनेस स्टार्ट करना, उसमें ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक है। इसका आंसर आएगा लॉन्गर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कि जो एंटरप्रेन्योर होते हैं शुड नॉट ग्रीडी, उनको लाल लालची नहीं होना चाहिए जल्दी बड़ा होने के लिए, क्योंकि इसमें पेशेंस चाहिए होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों फॉल्स, क्योंकि जो एंटरप्रेन्योरशिप एंटरप्रेन्योर रहेगा, जो बिजनेसमैन रहेगा, वो लालची होगा, क्योंकि लालच ही उसको आगे बढ़ाने के लिए मोटिवेट करती रहेगी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा फॉल्स। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन कि जो एंटरप्रेन्योर होते हैं उनके पास क्या होना चाहिए सक्सेसफुल होने के लिए, तो इसका राइट आंसर है पेशेंस, उनके पास पेशेंस होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, is the specific tool of entrepreneurship, entrepreneurship का स्पेसिफिक टूल कौन सा है, तो इम्पोर्टेंट टूल कौन सा है, तो बिजनेस का इम्पोर्टेंट टूल होता है हमारा इनोवेशन। किसी भी काम में इनोवेशन होना चाहिए। आपने देखा भी होगा कि पहले कंप्यूटर किस तरीके से आते थे और फिर उसमें इनोवेशन किया गया और अब कंप्यूटर किस तरीके से आते हैं। अब आप सोच के देखिए, अगर आप पहले वाले कंप्यूटर ही अगर मार्केट में मिल रहे हों तो कौन उनको ख़रीदेगा, कोई नहीं ख़रीदेगा, क्योंकि इनोवेशन यहाँ पर, इनोवेशन से क्या होता है, इनोवेशन से दोनों का फ़ायदा होता है, कस्टमर का फ़ायदा होता है क्योंकि कस्टमर आराम से उन चीज़ों को यूज़ कर सकता है, ठीक है, और कंपनी का फ़ायदा होता है क्योंकि कंपनी यहाँ पर प्रॉफिट कमा सकती है। अगर कंपनी सेम ही प्रोडक्ट को बिना इनोवेशन के बेचेगी तो उसको कोई ख़रीदेगा नहीं और फिर वो कंपनी बंद हो जाएगी। आपने बहुत कंपनी देखी होंगी जो बंद हो चुकी है, ठीक है। तो इनोवेशन बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है किसी भी बिजनेस का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि एंटरप्रेन्योर जो होते हैं, जो बिजनेसमैन होते हैं, उनको फिजिकली कम्युनिटीज़ की ज़रूरत पड़ती है जिससे कि वो अपने आइडिया को शेयर कर सकें और उसको एक रूप दे सकें, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों कहने का मतलब ये है कि जैसे कि मान लीजिए आप कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो, आपके पास बहुत सारे आइडिया हैं या फिर आपके पास बहुत सारा काम है, तो आप क्या करोगे, अपने स्टाफ में मेंबर को इकट्ठे करोगे, स्टाफ मेंबर्स को इकट्ठे करोगे, उनके साथ अपने आइडियाज़ को शेयर कर दोगे और उसको एक रूप दोगे। जैसे कि आप मान लीजिए कोई काम स्टार्ट करने वाले हो तो आप उनको बताओगे कि भाई मुझे ये काम करना है, इसके लिए तुम ऐसा ऐसा करो, तो वो उस काम को उस आपके तरीके से करेंगे और आगे उसको आपके ही जो दिशा निर्देश होंगे उस पर वो चलाएंगे और एक प्रोडक्ट निकलेगा, ठीक है। जैसे कंपनी वगैरह में ऐसे होता है, कंपनी में एक मान लीजिए हेल्पर हो गया, एक सुपरवाइज़र हो गया, एक आपका मैनेजर हो गया और एक मान लीजिए एमडी हो गया। तो एमडी की जो मालिक ने जो एमडी को कहा है, मालिक एमडी वो सुपरवाइज़र के थ्रू, वर्कर के थ्रू, हेल्पर के थ्रू उस काम को करवा रहा है, ठीक है। तो ये मेंबर्स की ज़रूरत पड़ती है ताकि रियलिटी में जो प्रोडक्ट निकलना है वो निकल सके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, how to inspire and create entrepreneurial leader within the organisation. किस तरीके से हम एक ऐसा माहौल बना सकते हैं जिससे कि पूरा एक पूरा माहौल इस तरीके से हो जाए कि सब बढ़िया बढ़िया काम करें। एक तरह से आप ये मान लीजिए कि सभी लोग बहुत ईमानदारी से काम करें किसी कंपनी के अंदर, तो इस तरीके से कैसे माहौल को बनाया जाएगा, ऐसा माहौल कैसे बनाया जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए क्या करते हैं, आपने भी सुना होगा कि प्रमोट एम्प्लॉय ऑफन, मतलब कि कभी कभार एम्प्लॉयज़ को प्रमोट कर देना, उनको उनकी तारीफ़ करना, उनको गिफ्ट देना, कोई अच्छे काम के लिए उनको प्रोत्साहित करना, कुछ पैसे की हेल्प कर देना। इस तरीके से करोगे तो एम्प्लॉय खुश हो जाएगा और एम्प्लॉय भी आगे भी अच्छा काम करेगा, ईमानदारी से काम करेगा और अगर कोई गलत काम भी कर रहा होगा तो उसको भी रोकेगा, समझ रहे हो। तो इस तरीके से कंपनीज करती हैं, आपने भी देखा होगा, हो सकता है आपके पेरेंट्स को भी ऐसा कुछ मिला हो, गिफ्ट वगैरह ईमानदारी के लिए, अच्छे काम के लिए या फिर टारगेट पूरा करने के लिए, इस तरीके से वो कंपनी करती हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए, देखिए लिखा हुआ है डेवलप इकोसिस्टम बनाना है ऐसा जिससे कि to promote entrepreneurial activity as mainstream strategic activity. वही है मतलब कि जो अच्छा काम कर रहे हैं उनको प्रमोट किया जाए ताकि वो और आगे अच्छा काम करें, और उनको देख के जो अच्छा काम नहीं कर रहे थे वो भी अच्छा काम करें ताकि उनको भी गिफ्ट मिल सके, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा माहौल ही तैयार किया जाता है। और आपने एक चीज़ और देखी होगी कि कंपनीज में या किसी ऑर्गेनाइजेशन में सेमिनार होते हैं और मोटिवेशन स्पीकर्स को बुलाया जाता है, वो उनकी कहानी सुनाते हैं ताकि और उनके अंदर जोश भर सकें। तो इस तरीके से पूरा ये माहौल तैयार किया जाता है, ठीक है दोस्तों। तो इतनी डेप्थ में बता दिया आपको मैंने, <laughs> ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, ऑर्गेनाइजेशन जो होती है वो not entrepreneurial but people are entrepreneurial, मतलब जो कंपनी होती है वो उद्यमी नहीं होते बल्कि लोग उद्यमी होते हैं। तो बिल्कुल सच बात है, लोगों के थ्रू ही कंपनी चलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि जो एंटरप्रेन्योरिंग होती है framed as intentional eration erection sorry iteration creates, तो सही बात है, a mind set that is prepared expect multiple changes. मतलब अगर मान लीजिए आप कोई काम स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है, और अपने दम पे स्टार्ट कर रहे हो, सब कुछ आप ही को करना है, सब कुछ आप ही को सोचना है अभी, ठीक है, तो उससे क्या होगा, उससे आपके अंदर आपका एक माइंड सेट बनेगा, आपका दिमाग उस तरीके से सोचना शुरू कर देगा और आपके दिमाग को उस तरीके से हैबिट आ जाएंगी कि भाई इस तरीके से मैं काम करूँगा, और आपका दिमाग आगे बढ़ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से और मल्टीपल चैलेंजेस को भी आप एक्सपेक्ट कर सॉरी एक्सेप्ट कर सकते हो आराम से, ठीक है, एक्सेप्ट आप उनको आराम से कर सकते हो कि भाई कितने चैलेंज दे दो मैं उसको पूरा कर लूँगा। तो इस तरीके से आपका दिमाग बन जाता है। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है, दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, is every idea a possible opportunity, her idea एक पॉसिबल अपॉर्चुनिटी हो सकता है क्या? तो बिल्कुल सच बात है, कोई भी आइडिया या हर आइडिया हो सकता है, ठीक है। अब होगा या नहीं होगा वो बात की बात है, बट हो सकता है, ठीक है, हो सकता है, तो इसका राइट आंसर होगा ट्रू, ठीक है। इसके बाद है next question, what are the factor to consider while evaluating whether an idea is an opportunity और not with respect to the competitive edge. उन uh, उन फैक्टर्स पे हम मतलब वो कौन से फैक्टर्स होते हैं जिनके ऊपर किसी आइडिया को नापा जाता है या मापा जाता है कि ये आइडिया काम करेगा या फिर नहीं करेगा, ठीक है, तो वो कौन से फैक्टर होते हैं? तो राइट, इसका राइट आंसर है ये वाला, high gross margin, difference between the selling price and the cost, sorry cost manufacture, ठीक है। तो इन पे नापा जाता है कि ये आइडिया काम करेगा या फिर नहीं करेगा, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, the venture business should be often should be high strategic value to be potential acquire. True है, इसका राइट आंसर होगा ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, the overhead rate is important in the cost pool dividend by the allocation volume. Overhead जो रेट होता है वो अमाउंट होता है cost pool divided by the allocation volume. Volume के हिसाब से यहाँ पर डिसाइड होता है एक तरह से। इसका राइट आंसर होगा फॉल्स। इसके बाद यहाँ पर next question, an idea is defined as the content of cognization. True है, इसका राइट आंसर है ट्रू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, is idea is every idea is a possible opportunity. True. देखिए सेम क्वेश्चन है बट अलग तरीके से पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how to identify whether an idea is a opportunity और नॉट. तो यहाँ पर उस आइडिया को needs to be valuable, valuable होना चाहिए वो। इसके अलावा वो कस्टमर की नीड को फुलफिल करना चाहिए। ठीक है, तो दोनों सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, why do we need to evaluate an idea. हमें किसी आइडिया को इवेल्युएट करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? ताकि हम पता लगा सकें कि जो कस्टमर है वो उस प्रोडक्ट को ख़रीदेगा या फिर नहीं ख़रीदेगा। ठीक है भाई, आपने कोई आइडिया दिया है बट उस आइडिया के थ्रू जो प्रोडक्ट निकलेगा उसको ख़रीदने वाला कोई नहीं है, तो उस आइडिया पे काम करने का क्या फ़ायदा है। ठीक है, इसीलिए आइडिया को इवेल्युएट किया जाता है कि भाई इससे जो काम, जो माल बनेगा उस माल को कोई लेने वाला है भी या नहीं, नहीं है। ठीक है, क्योंकि कोई नहीं होगा तो फ़ायदा नहीं है कुछ भी और बिजनेस करने का कोई मतलब नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, successful entrepreneurship entrepreneurship require the ability to balance technical knowledge and market knowledge. बिल्कुल सही बात है, जो सक्सेसफुल एक बिजनेसमैन होता है उसके पास टेक्निकल नॉलेज और मार्केट नॉलेज दोनों ही होने चाहिए, तो बिल्कुल सच बात है, ट्रू है इसका राइट आंसर। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि एक इलेक्ट्रिशियन है, उसने ऑब्जर्व किया कि grocery store in his area are running successful. उसके एरिया में जो ग्रोसरी स्टोर हैं, जो दुकानें हैं राशन की, परचूने की, वो बहुत अच्छी चल रही हैं। तो उसने सोचा कि मैं भी एक दुकान खोल लेता हूँ, बट उसकी जो दुकान है वो चल नहीं पाई, उसका काम चल नहीं पाया। तो क्यों नहीं चल पाया उसका काम? ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ये, बहुत आर करेक्ट. यानी कि एक तो वो इलेक्ट्रिशियन है तो उसको नॉलेज नहीं है दुकानदारी की या फिर बिजनेस की नॉलेज नहीं है उसको, क्योंकि वो इलेक्ट्रिशियन है। सेकंड है कि उस एरिया में पहले से ही कोई दुकान चल रही है तो इसीलिए उसकी दुकान नहीं चल पाई, ठीक है, इसीलिए उसकी दुकान यहाँ पर नहीं चल पाई। दोनों ही इसके आंसर हो सकते हैं, ठीक है दोस्तों। इसके बाद है अगला question, cash flow simply put in the difference between the cash that flows in and the cash flows that out. सही बात है, ठीक है। कैश फ्लो क्या मतलब क्या होता है, कैश जो बिजनेस के अंदर है और जो बिजनेस के बाहर चल रहा है उसको ये आइडेंटिफाई करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, upfront capital and R and D requirement cost should be high while evaluating whether an idea is an opportunity और नॉट। इसका मतलब दोस्तों ये है कि किसी आइडिया को इवेल्युएट करने के लिए उस पर ज़्यादा कैपिटल लगाना, ज़्यादा पैसे लगाना और ज़्यादा आर एन डी लगाना कि भाई ये आइडिया काम करेगा नहीं करेगा, तो क्या ये सही रहेगा, तो इसका राइट आंसर है फॉल्स, गलत रहेगा। किसी आइडिया पे आप इतने ज़्यादा पैसे लगाओगे सिर्फ ये पता करने के लिए कि वो आइडिया काम करेगा या नहीं करेगा, तो कोई फ़ायदा नहीं है, वो गलत चीज़ है, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, the market should be large and growing while evaluating whether an idea an opportunity और नॉट। सही बात है बिल्कुल कि जो मार्केट है, ये देखिए ये क्वेश्चन है, तो इसका मतलब ये है कि जिस आइडिया पे हम काम करने वाले हैं या जिस, जिस आइडिया को हमें इवेल्युएट करना है, तो उसके लिए हमें देखना पड़ेगा कि जो मार्केट है वो मार्केट वो आगे ग्रो होने वाली है नहीं होने वाली। ऐसा तो नहीं है कि वो उसके जो कस्टमर है वो बहुत कम हो, ठीक है, कस्टमर ज़्यादा होने चाहिए, तो ये चीज़ होनी चाहिए। तो बिल्कुल सच बात है कि ये हमें पता करना पड़ेगा कि वो मार्केट बड़ी है कि ये छोटी मार्केट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, the venture business should be high strategic value to be potential acquire. True है, इसका राइट आंसर है ट्रू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, all expenses on the P and L statement, profit profit and loss account में जो एक्सपेंसेस होते हैं uh, वो represent expired cost, expired cost को दिखाते हैं, जबकि जो एसेट्स होती हैं वो अनएक्सपायर्ड कॉस्ट को दिखाती हैं। तो ये बात गलत है, ये बात है गलत, ठीक है, ये चीज़ गलत है। आपने अगर अकाउंट करी होगी तो आपको समझ आ रहा होगा, बाकी आप इसको इसी तरीके से रट सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि dash cost include salary, bonus, insurance, pension, benefit. तो किस कॉस्ट में ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं? तो इसका राइट आंसर है सरप्लस। सरप्लस के अंदर ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनएक्सपायर्ड कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जो अभी पूरी तरीके से कंज्यूम नहीं की गई है और कुछ उनमें अभी शेष रह गया है, तो बिल्कुल सच बात है, उसको कहते हैं हम अनएक्सपायर्ड कॉस्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर what is the role of a weak tie. Weak tie का रोल क्या होता है? तो नाइदर is correct, इनमें से कोई भी सही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आ, ये रहा, dash is the mandatory value of sorry monetary value of resources like material, labour, overhead used in the marketing sorry making of a product और डिलीवरी ऑफ ए सर्विस। तो इसका आंसर है cost. Cost is the monetary value, ठीक है, इसका आएगा कॉस्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर direct versus indirect cost are based their association with different cost object. True है, ठीक है, इसका है ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर cost that do not vary in the short term regardless of challenges sorry changes in output level are called cost. सच बात है, डायरेक्ट कॉस्ट कहते हैं इसको, ठीक है, कि जो अगर मतलब कम टाइम में उसमें कोई वेरिफिकेशन वेरिएशन नहीं होता है, बट अगर हम उसमें ज़्यादा चेंज करते हैं तो चेंजेस हो जाते हैं, तो उसको कहते हैं डायरेक्ट कॉस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर रिटेल कंपनी जो होती हैं जैसे कि रिलायंस फ्रेश, डी मार्ट या बिग बाजार टाइप की, उसमें किस टाइप का मार्जिन कन्वर्जन होता है, ठीक है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि Reliance Fresh, D Mart, Big Bazaar जैसी जो कंपनी होती हैं, जो मॉल वगैरह होते हैं, उसमें कन्वर्जन के किस टाइप से होता है, ठीक है। तो उसमें कन्वर्जन होता है हमारा लो टू हाई पे, ठीक है, लो टू हाई पे कन्वर्जन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the key determinate determinant of the cost of goods sold which appear on P and L, उसको कहते हैं प्रोडक्ट कॉस्ट, ठीक है, प्रोडक्ट कॉस्ट।
Dash is the cost of any material directly used in the production of the output. Product cost. Product cost वो कॉस्ट होती है जो प्रोडक्शन में डायरेक्टली यूज की जाती है, ठीक है, उसको कहते हैं प्रोडक्ट कॉस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, dash cost include salaries, bonus, insurance. तो ये क्वेश्चन पहले भी आया था, इसका राइट आंसर होगा सरप्लस, ठीक है, सरप्लस इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cost allocation is a method through which a business allocate और distribute an indirect cost across various cost object. True, इसका राइट आंसर आएगा ट्रू, ठीक है। इसके बाद है next question, cost that vary with the output level और कॉल्ड वेरिएबल कॉस्ट। वो खर्चे जो आउटपुट के साथ बदलते रहते हैं, मतलब आपने दस प्रोडक्ट निकाले तो आपका खर्चा मान लीजिए सौ रुपये होगा, आपने बीस प्रोडक्ट निकाले तो आपका खर्चा पंद्रह रुपये हो गया। तो इस तरीके से जो आउटपुट के साथ खर्चे बढ़ते रहते हैं डायरेक्टली, उन खर्चों को क्या कहा जाता है, उनको कहते हैं डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cost are those that they have been completely consumed और the benefit from which have been received by the business. मतलब ऐसे खर्चे जिनको बिजनेस पूरी तरीके से यूज़ कर चुका है और अब उनमें कुछ बचा नहीं है, सब कुछ ख़त्म हो गया, ठीक है, तो उसको कहते हैं हम अनएक्सपायर्ड कॉस्ट, ठीक है। सॉरी दोस्तों, ये गलत हो गया क्वेश्चन, इसका हमारा ये आएगा एक्सपायर्ड कॉस्ट कहते हैं उसको, उसको कहते हैं एक्सपायर्ड कॉस्ट, ठीक है, जो पूरी तरीके से ख़त्म हो गए हैं और जो पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुए हैं उनको कहते हैं अनएक्सपायर्ड कॉस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि absorptive capacity comes from prior related knowledge to be able to make sense of and recognize the value of and use new information. तो सच बात है ये, ठीक है, एब्जॉर्ब करना जो कैपेसिटी होती है वो वैल्यू को ऐड करना, ये सब चीज़ होती है उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, weak tie are a sub substitute for internal expertise, expertise. तो इसका राइट आंसर है फॉल्स। वीक टाइज सब्स्टिट्यूट होती हैं इंटरनल एक्सपर्टीज का, तो राइट आंसर है फॉल्स, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि जो एंटरप्रेन्योर होता है वो efficiently sorry effective effectively sell their product of service to client and customer, which traits is being discussed here. तो इसमें किस एक तरह से किस चीज़ को बोला गया है, तो इसका है कम्युनिकेशन स्किल्स को। ठीक है, कि जो बिजनेसमैन है वो अपने प्रोडक्ट को या सर्विस को क्लाइंट को या फिर कस्टमर को आसानी से बेच पा रहा है या कुशलता से बेच पा रहा है। ठीक है, तो इसमें उसकी किस गुण का, गुण मान लीजिए का उल्लेख है, तो कम्युनिकेशन स्किल्स का यहाँ पर उल्लेख है, बात की गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, ए शेफ है वो अपने कस्टमर बढ़ाना चाहता है, मतलब इंक्रीज करना चाहता है, व्हाट शुड ही डू, उसको क्या करना चाहिए? तो इसका आंसर है थिंक ऑफ क्रिएटिव डिशेस, उसे नई नई डिशेस बनानी पड़ेंगी, डिफरेंट रेसिपीज ट्राई करनी चाहिए जिससे कि ज़्यादा कस्टमर उसके रेस्टोरेंट की तरफ अट्रैक्टिव हो। ठीक है, तो इस तरीके से वो नए कस्टमर्स यहाँ पर ला सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, what are the characteristics of traits of a successful entrepreneur, select the best option. तो इसका आंसर है ऑल ऑफ दीज, उसके अंदर सारे गुण होने चाहिए, risk taker, goal oriented and thrive of uncertainty. ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पर, what is non characteristic trait of a successful entrepreneur. तो इसका राइट आंसर है ये कि आधे रास्ते में छोड़ के चले जाना, सिचुएशन को देख के या सिचुएशन से घबरा जाना एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर की पहचान नहीं है। ठीक है, तो ये है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, एंटरप्रेन्योर होता है जो always looking for new way of doing things and how they can make them better, which trait is being discussed here. इसको कहते हैं क्रिएटिविटी। जो बिजनेसमैन होता है वो हमेशा ऐसी चीज, ऐसी चीज़ों को देखता है या करता है जिससे कि वो पुराने वाले जो तरीकों को उसको बदल सके, उसको चेंज कर सके ताकि और अच्छा रिजल्ट आए, उसको कहते हैं क्रिएटिव होना। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर एंटरप्रेन्योर होता है जो इफेक्टिवली सेल देयर प्रोडक्ट, हम पहले कर चुके हैं, और क्लाइंट को बेच सकता है, which trait is being discuss here. तो इसका राइट आंसर है कम्युनिकेशन स्किल्स को आ, बताया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, जो एंटरप्रेन्योर होता है don't let uncertainty and potential failure stop them from doing what needs to be done, which trait is being discuss here. Risk taker. ठीक है, रिस्क टेकर, वो डरता नहीं है किसी भी काम को यहाँ पर करने से, रिस्क लेने से, तो उसको रिस्क टेकर यहाँ पर रिस्क टेकर के बारे में बताया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, is the dash is the ability to evaluate, assimilate and exploit knowledge. तो इसका आंसर है एसिमिलेट कैपेसिटी, एसिमिलेट कैपेसिटी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, absorptive capacity comes from the prior related, इसको पहले कर चुके हैं, इसका आंसर आएगा ट्रू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, why is it important to have prior knowledge और relative, relatable expertise to become a successful entrepreneur. मतलब इस चीज़ को क्यों बोला जाता है कि आपको किसी काम की पूरी नॉलेज होनी चाहिए जिससे कि आप उसमें सक्सेसफुल बन सकें। तो इसका राइट आंसर है all of these, sorry both A and B, कि आप उसको डिसीजन ले सकते हो कि वो आइडिया सही है नहीं सही है, इस तरीके से आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, एक सक्सेसफुल टेलर है जो वो आ, कुछ नया करना चाहता है, कुछ नया करने की सोच रहा है। So he open a street food restaurant in his area. अपने एरिया में उसने एक रेस्टोरेंट खोला, तो उसका जो रेस्टोरेंट था वो चल नहीं पाया एंड वो उसको बंद करना पड़ा, ठीक है। तो इसका कारण बताइए कि वह ऐसा क्यों हुआ। भाई टेलर था वो सक्सेसफुल था बट उसका रेस्टोरेंट चल नहीं पाया, तो ऐसा क्यों हुआ? तो इसका राइट आंसर होगा ये वाला, क्योंकि उसको पहले की कोई नॉलेज नहीं थी रेस्टोरेंट बिजनेस के बारे में कि रेस्टोरेंट बिजनेस किस तरीके से चलाया जाता है, इसी वजह से जो उसका रेस्टोरेंट था वो बंद हो गया या फिर उसको बंद करना पड़ा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि a knowledgeable cook open a South Indian restaurant in Chennai. एक कुक है, नॉलेजेबल है, उसको पूरा सब कुछ का एक्सपीरियंस है, सब कुछ आता है उसको, उसने एक साउथ इंडियन रेस्टोरेंट खोला चेन्नई में, ठीक है। But business was not running smoothly and later he later on he had to close it. बाद में क्या हुआ, बाद में उसको वो रेस्टोरेंट बंद करना पड़ा। तो अब इस केस में क्या हुआ, ठीक है, क्यों बंद करना पड़ा उसे? तो इसका राइट आंसर आएगा क्योंकि उसको टेक्निकल नॉलेज नहीं थी, उसको अपना नॉलेज थी, अपने काम की नॉलेज थी, बट उसको टेक्निकल नॉलेज नहीं थी। इसके अलावा उस एरिया में हो सकता है और रेस्टोरेंट हो और उनसे बढ़िया वो क्रिएटिविटी ना कर पा रहा हो, इसी वजह से उसको बंद करना पड़ा है, ठीक है। तो कुछ भी इसका हो सकता है भाई, इस वजह से उसका नहीं चल पा रहा बिजनेस, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि nominal account are those accounts that consist of expenses, losses and income and profit. जो नॉमिनल अकाउंट होते हैं वो, वो उस टाइप के अकाउंट होते हैं जिसमें एक्सपेंसेस लॉसेस को, आ, दिखाया जाता है, तो इसका आंसर है ट्रू, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, what are the three financial sheet that use to record and report business. तो इसका राइट आंसर होगा ये वाला, statement of cash flow, journal and ledger account. इन तीनों, ये तीन मेन है जिससे कि किसी बिजनेस को रिपोर्ट, किसी बिजनेस की रिपोर्ट तैयार की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, dash is a collection of all ledger accounts. सभी अकाउंट का लेजर होता है, इसका आंसर है जर्नल लेजर। जर्नल लेजर सभी अकाउंट का लेजर होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, what are the three, ये हो गया था ना हमारा, एक सेकंड, पर्सनल अकाउंट हो गया, हाँ जी, ठीक है। इसका भी राइट आंसर ये वाला आएगा, ये वाला, ठीक है। Statement of cash flow, balance sheet and profit and loss account, ये तीन है मेन, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हो गया हमारा ये वाला। इसके बाद next, dash that relate to personal like capital account, salary account and bank account. तो इन तीनों की तरह कौन सा होता है, तो ये होता है पर्सनल अकाउंट। ये सब चीज़ें पर्सनल अकाउंट में आती हैं। सैलरी अकाउंट हो गया, कैपिटल अकाउंट हो गया, बैंक अकाउंट हो गया, ये हमारे पर्सनल अकाउंट में ही आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर dash is a record of all a business existing assets, liabilities and equity, balance sheet. Balance sheet के अंदर ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड की जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया हमारा ये वाला, what are the three financial sheet that use to record and report a business. तो इसका आंसर है statement of cash flow, balance sheet and profit and loss account. तीन मेजर इंपॉर्टेंट शीट हैं तो किसी बिजनेस को शो करती हैं उसकी रिपोर्ट्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, balance sheet is a record of all of a business revenues cost over a certain period of time, typically every quarter और एवरी ईयर। तो गलत है ये, ठीक है। जो बैलेंस शीट होती है वो किसी एक रिकॉर्ड टाइम पे रिकॉर्ड की जाती है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, equity and liabilities come from, come first in balance sheet followed by the assets. Assets के बाद में इक्विटी और लाइबिलिटीज़ का नंबर आता है बैलेंस शीट के अंदर, तो सही बात है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, select the correct equation, total assets बराबर टोटल लाइबिलिटीज प्लस इक्विटी, सही बात है, ठीक है। ये a business can not survive for long without cash, एक बिजनेस बिना कैश के, अ, लंबे टाइम तक नहीं चल पाता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, गीता है, उसकी एक ग्रोसरी शॉप है। The customer have already paid five thousand rupees to her Geeta, Geeta को उसने पाँच हज़ार रुपये पहले दे दिए, ठीक है। टू पे हर सप्लायर दो हज़ार रुपये at the end of the week, according to accrual basis calculate her profit, ठीक है। तो इसका प्रॉफिट होगा ज़ीरो, प्रॉफिट होगा मैं ज़ीरो। नेक्स्ट है यहाँ पर, accountant world wide use the triple entry system to record transaction, सही बात है। जो अकाउंटेंट होते हैं पूरे वर्ल्ड वाइड में ट्रिपल एंट्री सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं, तो ये चीज़ सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, transactions are entered into the journal, journal in chronicle, chronological order, true है, ठीक है। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ये चीज़ रखी जाती है, यानी कि जब ये होती हैं तभी इनकी एंट्री होती है, ठीक है, डेट के हिसाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, dash is a record of all a business existing assets liabilities and equity, balance sheet, इसका है बैलेंस शीट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, in personal account debit the receiver and credit the giver, true है। पर्सनल अकाउंट में debit the receiver and credit the giver होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, a business can exist if it does not have any revenue, false. अगर किसी बिजनेस को कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है तो क्या वो चल सकता है? तो नहीं चल सकता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, what is the output of the business, goods और सर्विस दोनों ही होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, missing a payment to lender leads to default. किसी, अ, देनदार को आप कोई पैसे नहीं दे रहे हो, मिसिंग कर रहे हो, पेमेंट नहीं दे रहे हो, तो उसको डिफ़ॉल्ट में गिना जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, what is the primary objective of a business, business का, अ, मेन उद्देश्य क्या होता है, मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है? तो make money for investor by providing goods और सर्विस। जिसने उस बिजनेस में पैसे लगाए हैं पहले उसके लिए पैसे बनाने होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the key input of business, all of these, ये सभी, अ, मेन चीज़ें हैं किसी बिजनेस के लिए। What is the output of the business, both of above, goods भी और सर्विस भी दोनों ही इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, आउटपुट होती है, ठीक है।
What are the different form of business? Business के कितने प्रकार होते हैं? तो sole proprietorship, partnership and corporation, तो ये सभी प्रकार होते हैं बिजनेस के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is a sole proprietorship? Sole proprietorship क्या होता है? तो एक सिंगल ओनर होता है जो कि सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है day to day running of the business की, ठीक है। मतलब कि एक अकेले बंदे ने कोई काम स्टार्ट किया है तो उसको सोल प्रोप्राइटरशिप कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर dash has multiple owner और partner, some of whom are also usually responsible, usually responsible for the day to day running of the business. इसको कहेंगे पार्टनरशिप। पार्टनरशिप के अंदर बहुत सारे ओनर होते हैं और उनमें से कुछ ओनर, अ, डे टू डे जो बिजनेस की चीज़ें होती हैं उनको रिस्पॉन्सिबल भी रहते हैं उनके लिए, ठीक है। What corporation, corporation, अ, क्या होती है, कॉर्पोरेशन किसको कहते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ये वाला, अ, मल्टीपल ओनर होते हैं, पार्टनर होते हैं, जिसमें से कुछ पार्टनर रिस्पॉन्सिबल लेते हैं day to day, uh, running of the business का, ठीक है। Identify a non example of accounting, how much value in rupees of goods or service has the business sold. तो इसका आंसर है list and detail of favourite customer. तो किसी बिजनेस में ये चीज़ नहीं होती है कि फेवरेट कस्टमर्स की लिस्ट बनाई जाए, तो ये चीज़ अकाउंटिंग में नहीं आती है, ठीक है। अकाउंट में ये सब चीज़ आती हैं बट वो चीज़ यहाँ पर अकाउंट में नहीं आती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर dash is the about, dash is about planning for uncertain future and deciding what kind of investment should be the business make. Finance, finance के अंदर ये सारी चीज़ें, अ, रखी होती हैं, देखी जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, हम्म, ठीक है, ये हो गया हमारा। What are the key input of business? Business की की इनपुट कौन सी होती हैं? तो सभी होती हैं बिजनेस में, बिजनेस के अंदर सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। Both assets and liabilities are classified as current and non current assets. सही बात है, एसेट्स और लाइबिलिटीज दोनों को ही करंट और नॉन करंट एसेट्स में, सॉरी नॉन करंट और नॉन करंट में गिना जाता है, ठीक है। Common type of current liabilities are, next question है यहाँ पर, common type of current liabilities are, current liabilities, uh, इनमें से कौन सी हैं? Cash, inventories, intangible assets and non current investment. ये सभी चीज़ें, अ, current, sorry common type current liabilities में आ जाएंगी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, balance sheet divide into two parts. Balance sheet को किन दो भागों में बांटा जाता है? तो एसेट्स और लाइबिलिटीज दो साइड होती हैं, टू साइड्स होती हैं किसी भी बैलेंस शीट की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, sheet dash sheet represent the financial position of a business as a particular date typically at the end of a quarter and financial year. तो इसका आएगा बैलेंस शीट, ठीक है। नेक्स्ट आएगा हमारा inventories is the value of a raw material held, work in progress and finished good held by the business. True है इसका, ठीक है। Both assets and liabilities are classified as current, non current. True. Dash are those assets that are expected to be sold और converted to cash और consume within one year. इसको कहते हैं करंट एसेट्स में, ठीक है। उन एसेट्स को जो एक साल के अंदर या तो बेची जा सकती हैं या उसको कैश में कन्वर्ट किया जा सकता है या फिर उनको पूरी तरीके से यूज़ कर लिया जाएगा, उसको कहते हैं करंट एसेट्स। एक साल यहाँ पर इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नॉन करंट एसेट्स वो एसेट्स होती हैं जो टिपिकली जिनको एक साल से ज़्यादा टाइम के लिए रखा जाता है या फिर होती हैं। तो प्लांट हो गया, मश प्रॉपर्टी हो गई या फिर इक्विपमेंट हो गए, ये एक साल से ज़्यादा टाइम के लिए आते हैं, इसलिए इनको नॉन करंट में गिना जाता है, ठीक है। इसके बाद है हमारा next question, what are the common type of current assets. तो करंट एसेट्स की तो कॉमन टाइप क्या है? Cash, inventories, receivable, short term loans and advance, ये हमारे करंट एसेट्स के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, dash is the value of raw material held, work in progress and finished by the goods held by the business. Debenture, इसका आएगा डिबेंचर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, एनी इनकम और profit not paid out to share holder is called retained earning, इसको कहते हैं रिटेन्ड अर्निंग, ठीक है। Next question, dash is also called income statement, इसको कहते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को इनकम स्टेटमेंट भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash are those assets that are expected to sold और converted to cash और consume with one year. Current assets, उनको कहते हैं करंट एसेट्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, what are the common type of current assets. Current assets के कॉमन टाइप क्या होते हैं? तो cash, inventories, receivable, short term loans and advance, ये हमारे करंट एसेट्स के टाइप होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are long term loans and advance. Long term loans और एडवांस में क्या आता है? तो वो लोन या फिर वो एडवांस जो एक साल से ज़्यादा के लिए ड्यू होते हैं उनको कहते हैं एक लॉन्ग टर्म लोन, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among these are strategy to provide great customer service, all of this. इन सभी चीज़ों को यहाँ पर यूज किया जाता है ताकि ग्रेट सर्विस सर्विस कस्टमर को अच्छी सर्विस दी जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, a trusted adviser promote a product aggressively to the customer. एक भरोसेमंद जो एडवाइज़र होता है वो एग्रेसिवली कस्टमर को प्रमोट कर सकता है, तो इसका आंसर होगा फॉल्स, ठीक है, ये गलत लिख दिया, फॉल्स होगा इसका। How to become a trust adviser, भरोसेमंद एडवाइज़र कैसे बनाया जाए, तो बोथ ऑफ आर करेक्ट है, दोनों सही हैं। पेडल प्रमोट करके प्रोडक्ट को या फिर understand the concern of the customer, customer के कंसर्न को समझ के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, service promo promise is the assurance given to the customer about in time delivery of assured and of a product. जो सर्विस होती है वो एक तरह से मान लीजिए प्रॉमिस होता है कि भाई इतने टाइम के लिए आपके इस सामान की आप वारंटी में आपकी सर्विस मतलब वारंटी में आपका प्रोडक्ट रहेगा, ठीक है। तो इसको कहते हैं क्वांटिटी या क्वालिटी, ठीक है, क्वांटिटी या फिर क्वालिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, delivery what customer want in is one of the constituent of a service promises, true है। डिलीवरी व्हाट कस्टमर वांट मतलब कस्टमर जो चाहता है उसी को वही दिया जाए, तो ये भी एक अच्छी बात होती है। Why should we identify customers need, हम किसी कस्टमर की ज़रूरतों की पहचान क्यों करते हैं, ताकि हम कस्टमर को सेटिस्फाई कर सकें और कस्टमर को जो हमारा मोटिव है वो भी आ, कस्टमर को आ, के थ्रू हम करवा सकें पूरा। भाई प्रोडक्ट को हमें बेचना है और हमें पता चल गया कि कस्टमर को ख़रीदना क्या है, तो ये चीज़ दोनों के लिए फ़ायदेमंद है, कस्टमर को भी उसकी वही चीज़ मिलेगी और हम भी सिर्फ वही चीज़ बेचेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, the innovation of product based on customer needs is value of the business, true है, इसका राइट आंसर है ट्रू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, select the correct structure of good sales pitch, hook and objective, hook and objective, ठीक है। Hearing is the same as listening, false, सुनना सुनने जैसा ही है, नहीं है, ठीक है। Listening for enjoyment is called as articulate listening, listening for enjoyment के लिए सुनना उसे कहते हैं आर्टिकुलेट लिसनिंग, ठीक है।
What are the difference marketing challenges? ये सभी, अ, मार्केटिंग चैलेंजेस में आते हैं। Scanning, website, return of marketing activities, ये सभी, अ, मार्केटिंग चैलेंजेस के रूप में ही आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, making customers feel that their needs are important is defined as convenience कहते हैं इसको। कस्टमर को ऐसा फील कराना कि हमें उनकी बहुत ज़रूरत है या फिर हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, उसको कहते हैं कन्वीनियंस बनाना, ठीक है, कन्वीनियंस कराना, convenience, convenience. How to become a trusted adviser, तो दोनों चीज़ें यहाँ पर, कस्टमर की नीड समझकर और उसको अच्छे प्रोडक्ट प्रमोट करके, ठीक है। It is important to build knowledge and skill in employee to provide good customer service to customer. ये बहुत ज़रूरी होता है कि हम अपने एम्प्लॉय को अच्छी नॉलेज दें, उनके स्किल को बढ़ाएँ ताकि वो कस्टमर को अच्छी सर्विस दे सकें। तो बिल्कुल सच बात है, इसका राइट आंसर है true. Why is a customer purchasing from a particular store? कोई कस्टमर किसी पर्टिकुलर स्टोर से ही सामान क्यों खरीदेगा या क्यों खरीद रहा है? क्योंकि the customer values the product और सर्विस द शॉप प्रोवाइड। मतलब कि कस्टमर को उस प्रोडक्ट की वैल्यू है, उसका जो प्राइस है वो अच्छा लग रहा है, प्लस में उसको दुकान, अ, के थ्रू भी अच्छी सर्विस मिल रही है, उसकी वहाँ पर भी अच्छी तरीके से एक तरह से मान लीजिए उसको अच्छा फील हो रहा है, ठीक है। तो वही चीज़ हमें अपनी दुकान पर करनी पड़ेगी, तभी हमारी दुकान चलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, value is what the shop store provide to customer, likely service of a shop of feature of a product. True है इसका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, select the correct statement, value is customer defined, ठीक है। Value is customer defined, value वो होती है जो कस्टमर बनाता है या कस्टमर के माइंड में रहती है, ठीक है। हम्म। Select the correct, correct statement, तो value depend on the feature और service consumed by the customer, ये इसका सही, अ, स्टेटमेंट है। वैल्यू होती है वो डिपेंड करती है फीचर पे और सर्विस पे जो कि, अ, कस्टमर कंज्यूम करेगा, जो उसको मिलेगी उस पर डिपेंड करती है वैल्यू, ठीक है। Where does the value reside, value कहाँ रहती है? तो वैल्यू कस्टमर के माइंड में रहती है, ठीक है। इसके बाद है next question, value can be defined in term of perspective as well as based on customer price. Value को कस्टमर प्राइस भी के रूप में डिफाइन किया गया है, ठीक है।
Everyone compete on price as no one is exploring how they able to differently adding values to customer. हर कोई जो कंपनीज है वो प्राइस के ऊपर यहाँ पर एक तरह से कंपटीशन कर रही है कि भाई हमारा प्राइस सस्ता हो या हम अपने प्रोडक्ट को सस्ते सस्ते बेचें, बट कोई भी कस्टमर की वैल्यू को नहीं समझ रहा है, कस्टमर को और वैल्यू देने की नहीं सोच रहा है, तो इसको कहते हैं कमोडाइजेशन। ठीक है, इसके बाद है next question, what is the advantage of adopting a value perspective. Value perspective स्वीकारने का फ़ायदा क्या होता है? तो ऑल ऑफ these होते हैं, ये सारे ही फ़ायदे मिलते हैं। कस्टमर को समझने, कस्टमर की ज़रूरत को समझा जा सकता है, उसको अच्छे प्रोडक्ट दिए जा सकते हैं और अच्छे प्राइस पे प्रोवाइड किया जा सकता है, सब कुछ होने में हेल्प होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to the value frame for entrepreneur select the best statement below. तो इसका आएगा value creation, value capture and value delivery. ठीक है, value creation, value capture and value delivery right statement है। Why is customer purchasing from particular store? Because the customer value the product और सर्विस द शॉप प्रोवाइड. क्योंकि कस्टमर को उस दुकान पे अच्छे प्रोडक्ट मिल रहे हैं, अच्छी वैल्यू पे मिल रहे हैं और दुकानदार भी उसको अच्छा लग रहा है, उसकी सर्विस भी उसको अच्छी लग रही है, ये चीज़ आप मान लीजिए। ठीक है, what is the best way to create value for customer? सबसे अच्छा तरीका क्या है, बेस्ट तरीका क्या है? तो buying bringing together product, service, partner and solution, यानी कि कस्टमर के साथ मिल के प्रोडक्ट की खरीदारी करना एक अच्छे बिहेवियर को दिखाता है और सही तरीका है कस्टमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which are the three value state element? तो प्रोडक्ट, सर्विस और ओनरशिप, ये तीन मेन और वैल्यूएबल एलिमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how to capture part of value created? Both are correct, दोनों ही सही हैं। शोकेस करना इन रुपीज टर्म में, how much value is created, the price changed is a part of value created, मतलब प्राइस को चेंज करना भी एक पार्ट होता है, भाई हमने कस्टमर की बात मानी। ठीक है, according to the value framework for entrepreneur select the best statement. Who are you serving, what are you offering, how are you able to deliver and why whom not to be copied. ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, अगर आप ये सारी चीज़ें फॉलो करते हो तो एक करेक्ट या बेस्ट एंटरप्रेन्योर यहाँ पर निकल के आता है। ठीक है, What is the advantage of the adopting a value perspective? तो इसका इसका राइट आंसर है कि कस्टमर की ज़रूरत को समझने का मौका मिलता है, कस्टमर को बेनिफिट पहुंचाने का मौका मिलता है। ठीक है दोस्तों, तो ये थे 156 क्वेश्चन जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है, टीसी एग्ज़ाम में आने वाले हैं। और अगर आप इनको अच्छे से समझ लेते हो तो बेशक आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछे जाएँ, फिर भी आप इजीली इनको कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और इस पीडीएफ का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, जहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। Thank you very much video देखने के लिए।